Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 25 जून 2021 और आज के डेट के जितने भी important करंट अफेयर्स हैं वो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। साथ ही जितने भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं और स्टैटिक जीके हैं ये सब भी हम साथ में कवर करते चलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, which country hosted the G twenty labour and employment ministers meeting 2021? किस देश ने जी ट्वेंटी श्रम और रोजगार मंत्रियों की बैठक 2021 की मेजबानी की है? तो इसका राइट आंसर है इटली। अभी हाल ही में इटली ने जी ट्वेंटी की दो मीटिंग्स की अध्यक्षता की है, मेज़बानी की है। और कौन-कौन सी दो मीटिंग है? एक तो ये G twenty minister for labour and employment की मीटिंग 2021 के लिए और दूसरी जी ट्वेंटी की एजुकेशन मिनिस्टर्स की मीटिंग 2021 के लिए ही। तो दोनों ही मीटिंग की मेज़बानी की है इटली ने। और इटली के पास 2021 के लिए जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है, अध्यक्षता है, इसलिए इटली ने मेज़बानी की है इन मीटिंग्स की। और भारत की तरफ से जो एजुकेशन मिनिस्ट्री के मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं संजय धोत्रे जी, इन्होंने रिप्रेजेंट किया है भारत को दोनों ही मीटिंग में। बात करते हैं जी ट्वेंटी की, तो यहाँ के मेंबर्स हैं, याद रखिएगा 19 कंट्रीज़ हैं और साथ में यूरोपियन यूनियन है, टोटल 20 हो गए। तो 19 कंट्रीज़ हैं Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, South Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, UK और यूएस, और इसके साथ ही यूरोपियन यूनियन। और जी ट्वेंटी की स्थापना की गई थी 1999 में। अगला क्वेश्चन है, which state government has launched agricultural diversification scheme 2021? किस राज्य सरकार ने कृषि विविधीकरण योजना 2021 शुरू की है? तो अभी हाल ही में गुजरात में गुजरात के जो चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी जी, उन्होंने लॉन्च किया है एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन स्कीम 2021। और ये स्कीम लॉन्च क्यों की गई है? तो जो ट्राइबल एरियाज़ के फार्मर्स हैं, जो भी जंगली एरियाज़ के फार्मर्स हैं, उनको बेनिफिट देने के लिए स्कीम लॉन्च की गई है गुजरात में। इससे लगभग 14 ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट से 1.26 लाख फार्मर्स को बेनिफिट होने वाला है। तो इस स्कीम के अंडर में जो ट्राइबल फार्मर्स हैं उनको फर्टिलाइज़र दिया जाएगा, उनको यूरिया, अमोनियम सल्फेट और खेती करने के लिए सीड्स भी दिए जाएंगे गवर्नमेंट की तरफ से, ताकि उनकी खेती बेहतर तरीके से हो सके और उनकी जो जीवन यापन है उसमें और भी ज़्यादा डेवलपमेंट हो सके। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी और गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। अगला क्वेश्चन है, where has been the world's first ever genetically modified rubber planted? दुनिया का पहला आनुवंशिक रूप से संशोधित रबर कहाँ लगाया गया है? तो अभी हाल ही में असम में जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर प्लांट किया गया है। और याद रखिएगा ये दुनिया का सबसे पहला रबर प्लांट किया गया है जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड है। कहाँ पे प्लांट किया गया है? असम में प्लांट किया गया है, याद रखिएगा। तो ज़रूरत क्या पड़ी जो रबर है उसको जेनेटिकली मॉडिफाई करने की? तो देखिए जो रबर है उसके प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो वहाँ का एटमॉस्फेयर हो वो गर्म हो और ह्यूमिड हो, जैसा कि अमेज़न के जंगलों में होता है। लेकिन भारत में इसकी पैदावार बढ़ाने के लिए जो नॉर्थ ईस्टर्न एरिया है यहाँ पे ठंडी ज़्यादा रहती है, इस कारण से ये जो रबर का प्लांट है इसको जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया है ताकि ये ठंडे वातावरण पे भी रह सके, इसकी पैदावार की जा सके। तो इसी कारण से असम में याद रखिएगा सबसे पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर प्लांट किया गया है। असम की कैपिटल है दिसपुर। चीफ मिनिस्टर है हिमंत बिस्वा शर्मा जो कि नए बने हैं, याद रखिएगा, और गवर्नर हैं जगदीश मुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has topped in the inaugural list of top philanthropist of the century. हाल ही में जारी सदी के शीर्ष परोपकारी की सूची में कौन शीर्ष पर है? तो टाटा ग्रुप के फाउंडर जमशेद जी टाटा, याद रखिएगा Jamsetji Tata philanthropist of the century की लिस्ट में सबसे ऊपर हैं। तो ये जो लिस्ट है ये जारी की गई है EdelGive Hurun philanthropist of the century के रूप में, ये लिस्ट का नाम है, और इसी में टाटा ग्रुप के फाउंडर जमशेद जी टाटा जी हैं सबसे ऊपर हैं। और इन्हें सबसे पहला स्थान क्यों दिया गया है? तो इन्होंने हेल्थ और एजुकेशन सेक्टर में लगभग 102.4 बिलियन यूएस डॉलर का डोनेशन दिया है। ठीक है, तो टाटा आयरन और जो टाटा का स्टील वर्क कंपनी है जो कि जमशेदपुर में है, जिसे अब टाटा स्टील के नाम से जाना जाता है, इसी के फाउंडर हैं जमशेद जी टाटा जी। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, according to RBI report what is the rank of India in terms of surplus transferred from central banks to government. RBI की रिपोर्ट के अनुसार केंद्रीय बैंकों से सरकार को हस्तांतरित अधिशेष के मामले में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो हाल ही में आरबीआई ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की है जिसमें बताया गया है कि कौन से देश वहाँ के गवर्नमेंट को जो सरप्लस होता है ट्रांसफ़र करते हैं, मतलब जीडीपी का कितना अमाउंट जो वहाँ के सेंट्रल बैंक है वो गवर्नमेंट को देते हैं किस कंट्री के। तो इस लिस्ट में भारत रहा है दूसरे नंबर पे, याद रखिएगा लिस्ट में भारत रहा है दूसरे नंबर पे। और जो रिपोर्ट है इसका नाम है स्टेट ऑफ इकोनॉमी रिपोर्ट, प्रकाशित की गई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा जून 2021 में। तो सबसे ऊपर रहा है तुर्की और दूसरे नंबर पे रहा है भारत। तो भारत में आरबीआई की तरफ से जीडीपी का लगभग 0.44% गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र किया गया है वित्तीय वर्ष 21 में। ठीक है, और 2020 में बात करते हैं तो भारत चौथे स्थान पर रहा था। 2020 में 0.29% जीडीपी का गवर्नमेंट को दिया गया था। तुर्की ने टॉप किया है, तुर्की ने टोटल 0.50% अपने जीडीपी का दिया है गवर्नमेंट को। बात कर लेते हैं आरबीआई की, तो आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 में। कहाँ पे हुई थी? कोलकाता में। और प्रेजेंट में गवर्नर है शक्तिकांत दास जी, जो कि 25वें गवर्नर हैं। और प्रेजेंट में हेडक्वार्टर है आरबीआई का मुंबई महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the latest estimation of Moody's about India GDP growth rate for calendar year 21। Calendar वर्ष 2021 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर के बारे में मूडीज़ का नवीनतम अनुमान क्या है? तो सबसे पहले क्वेश्चन में देखिएगा ध्यान से कि कैलेंडर ईयर की बात कर रहा है। मेनली क्वेश्चन में कई बार वित्तीय वर्ष की बात करता है, फिस्कल ईयर, लेकिन यहाँ पे कैलेंडर ईयर की बात कर रहा है। तो अभी हाल ही में मूडीज़ ने भारत की जीडीपी वृद्धि के बारे में अपना अनुमान दिया है कि कैलेंडर वर्ष 2021 में जो भारत की जीडीपी है ये 9.6% की दर से बढ़ेगी। तो एक्चुअली में इसमें संशोधन किया गया है। पहले जो मूडीज़ हैं इनका अनुमान था कि कैलेंडर ईयर 2021 में भारत की जीडीपी नौ प्रतिशत की दर से ऊपर आएगी, ग्रो करेगी, लेकिन पेंडेमिक के कारण इसमें सुधार किया गया है और अब नौ दशमलव छः प्रतिशत की ग्रोथ का अनुमान लगाया गया है। वहीं कैलेंडर ईयर 2022 के लिए भी अनुमान दिया है मूडीज़ ने और 2022 के लिए सात प्रतिशत की ग्रोथ का अनुमान लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है, which payment company has launch India's first wallet with auto top up? किस भुगतान कंपनी ने भारत का पहला ऑटो टॉप अप सुविधा वाला वॉलेट लॉन्च किया है? तभी हाल ही में फ़ोनपे ने एक वॉलेट लॉन्च किया है अपना, जिसमें ऑटो टॉप अप की सुविधा होगी और ये भारत का पहला ऐसा वॉलेट होगा जहाँ पे ये सुविधा दी जा रही है ऑटो टॉप अप की। तो याद रखिएगा फ़ोनपे है इसका राइट आंसर। तो इसमें होगा क्या, जो भी यूज़र हैं जो फ़ोनपे यूज़ करते हैं तो आपको पता होगा कि उसमें एक वॉलेट होता है जिसमें आप अपने बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र करके रख सकते हैं ताकि आप आसानी से छोटे मोटे पेमेंट कर सकें। तो इसमें होता क्या है कि जैसे आपका बैलेंस ख़त्म हो गया वॉलेट का, तो आपको वापस से अकाउंट से सब कुछ वेरिफिकेशन करके पासवर्ड वगैरह डाल के टॉपअप करना पड़ता है। लेकिन ये नई सुविधा दे दी गई है फ़ोनपे की तरफ से कि यहाँ पे एक हज़ार से पाँच हज़ार रुपये का ऑटो टॉपअप कर सकते हैं आप। मतलब आप, आप उसमें लिमिट सेट कर देंगे तो जब भी आपके वॉलेट का जो बैलेंस है वो कम होगा, मिनिमम होगा, तो वहाँ पे जितनी भी लिमिट आप सेट करेंगे एक हज़ार से पाँच हज़ार तक की, वो अपने आप वॉलेट में टॉपअप हो जाएगा। तो ये सुविधा दी है फ़ोनपे ने और ये भारत में पहली ऐसी सुविधा देने वाला पेमेंट कंपनी बन गया है। फ़ोनपे की स्थापना हुई थी 2015 में, हेडक्वार्टर है कर्नाटका के बेंगलोर में और फाउंडर और सीईओ हैं समीर निगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which insurance company has launched technology platform EPGS? किस बीमा कंपनी ने प्रौद्योगिकी मंच EPGS लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन यानी कि LIC ने लॉन्च किया है एक टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म जिसका नाम है EPGS। आपको याद रखना है। तो ये EPGS है क्या? तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे जो भी यूज़र हैं, कस्टमर हैं LIC के, उनके लिए लॉन्च किया गया है, जिसमें बैंक की तरह ही पेमेंट का जो कलेक्शन है वो किया जा सकता है, उसकी अकाउंटिंग की जा सकती है। साथ ही इसी पोर्टल पे जो भी कस्टमर हैं वो अपना डेटा देख सकते हैं। अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम है या उनकी कोई शिकायत है तो वहाँ पे वो शिकायत दर्ज कर सकते हैं, अपनी शिकायत के बारे में ट्रैकिंग कर सकते हैं कि शिकायत के बारे में क्या कुछ समाधान दिया जा रहा है। इसके अलावा जो उनका क्लेम होता है, क्लेम को भी ट्रैक कर सकते हैं। LIC की स्थापना हुई थी 1956 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में और चेयरमैन है M R Kumar. Next question है, which team has won the ICC world test championship? ICC world test championship किस टीम ने जीती है? तो देखिए, आपने क्रिकेट में काफ़ी सारे वनडे के या टी ट्वेंटी के टूर्नामेंट सुने होंगे, जैसे कि वर्ल्ड कप हो गया, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो गया और चैंपियंस ट्रॉफी हो गई। तो इस तरह के टूर्नामेंट तो होते रहते हैं, लेकिन क्रिकेट के इतिहास में पहली बार हुआ था कि जो टेस्ट मैचेस होते हैं उनके लिए वर्ल्ड चैंपियनशिप रखी गई थी, जो कि 2019 से शुरू हुई थी और अभी 2021 में इसका फाइनल हुआ है। रिसेंट में फाइनल हुआ था न्यूजीलैंड और भारत के बीच में, ठीक है। तो न्यूजीलैंड ने भारत को हरा के जीत लिया है। सबसे पहली बार हुआ ICC world test championship. Important question है स्पोर्ट्स सेक्टर में, तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड ने जीता है आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप। दूसरी चीज़ की प्लेयर ऑफ द मैच कौन थे? न्यूजीलैंड के काइल जेमिसन थे प्लेयर ऑफ द मैच, और प्लेयर ऑफ द सीरीज थे न्यूजीलैंड के कैप्टन केन विलियमसन। और ये जो फाइनल मैच था ये इंग्लैंड के साउथहैम्पटन में रोज़ बॉल स्टेडियम में खेला गया था। तो ये डेटा आपको याद रखना है इस क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन है, where does the passage exercise between Indian navy and US navy held recently? हाल ही में भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना के बीच पासेज अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया था? तो देखिए, भारतीय नेवी और जो यूएस नेवी है इनके बीच में एक पासेस एक्सरसाइज अभी ऑर्गेनाइज कराई गई थी 23 और 24 जून को, दो दिन तक चली ये एक्सरसाइज। तो पासेस एक्सरसाइज जिसे हम शॉर्ट में पासेक्स कहते हैं, ये याद रखिएगा, भारत और यूएसए की नेवी के बीच में, और ये हुई थी इंडियन ओशियन रीजन में, ठीक है। इंडियन ओशियन रीजन में ये एक्सरसाइज कराई गई थी। क्वेश्चन में आपसे यही पूछा है। भारत की तरफ से इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया भारत की जो नेवल शिप हैं तेग और कोची ने। इसके अलावा पी एट्टी वन और एम आई जी ट्वेंटी नाइन के एयरक्राफ्ट ने भी पार्टिसिपेट किया है। और ये जो एक्सरसाइज है इसे कराया क्यों गया था? तो दोनों ही देश की जो नेवी है इनके बीच में रिलेशनशिप जो है, बायलेटरल रिलेशनशिप है, इसको बढ़ाने के लिए, साथ ही में जो सहयोग है इसको बढ़ाने के लिए, और ये दिखाने के लिए कि समय आने पे जो दोनों नेवी हैं मैरीटाइम में साथ मिलके काम कर सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, according to report what is the rank of India in the category of trust in news. एक रिपोर्ट के अनुसार ट्रस्ट इन न्यूज़ की श्रेणी में भारत का कौन सा स्थान है? तो अभी हाल ही में एक रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी जिसमें ट्रस्ट इन न्यूज़ में बात किया जाए, मतलब कि जो देश की न्यूज़ होती है उनमें कितना ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं लोग, इस श्रेणी में भारत रहा है इकतीसवें नंबर पे। टोटल इस लिस्ट में छियालीस देशों को आंका गया था, सर्वे किया गया था, जिसमें से भारत रहा है अपना इकतीसवें नंबर पे, याद रखिएगा। तो ये जो रिपोर्ट थी ये इसका नाम था रियूटर्स डिजिटल न्यूज़ रिपोर्ट 2021। इस साल इसका ये दसवां संस्करण प्रकाशित किया गया था और जो रिपोर्ट है प्रकाशित की जाती है Reuters institute for study of journalism के द्वारा, ठीक है। तो छियालीस कंट्रीज़ में से इकतीसवें नंबर पे रहा है भारत। भारत में लगभग अड़तीस प्रतिशत लोगों ने जो वहाँ की न्यूज़ है उस पर ट्रस्ट किया। इसके अलावा फिनलैंड जो है ये सबसे ऊपर रहा इस लिस्ट में। फिनलैंड में जो लोग बाग हैं उनमें से पैंसठ प्रतिशत जो लोग हैं ये वहाँ की न्यूज़ में ट्रस्ट करते हैं। और यूएसए सबसे नीचे रहा है। यूएसए में जो न्यूज़ में जो ट्रस्ट होता है उसका लेवल सबसे कम रहा है। यहाँ पे सिर्फ उनतीस प्रतिशत लोगों ने ट्रस्ट किया है जो वहाँ की न्यूज़ है।
अगला क्वेश्चन है, who has authored the book titled it's a wonderful life. It's a wonderful life नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो काफ़ी जाने माने लेखक हैं रस्किन बॉन्ड, याद रखिएगा। रस्किन बॉन्ड ने लिखी है अपनी नई पुस्तक जिसका नाम है इट्स अ वंडरफुल लाइफ, ठीक है। और ये जो पुस्तक है इनमें बताया क्या गया है, इन्होंने लिखा क्या है इस पुस्तक में? तो हमारे जीवन में काफ़ी छोटे छोटे इंसिडेंट होते हैं, यहाँ से भी हमें पॉजिटिविटी मिलती है, यहाँ पे भी छोटी छोटी खुशियाँ मिलती हैं। तो इन्हीं छोटे छोटे इंसिडेंट्स के बारे में इस पुस्तक में लिखा गया है। इसके अलावा जो रस्किन बॉन्ड हैं इन्हें 1999 में पद्मश्री से नवाजा गया था, सम्मान दिया गया था और 2014 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो अब समय है आज के क्विज़ का। आज के क्विज़ का क्वेश्चन है, which bank has launched Kavach personal loan for COVID nineteen patients. किस बैंक ने कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए कवच पर्सनल लोन लॉन्च किया है? तो ये रहे आपके ऑप्शन, मेक श्योर आंसर जरूर दें कमेंट बॉक्स में। उसके अलावा अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है या आपका कोई सजेशन है वीडियो के बारे में, तो आप बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पिछले वीडियो में आपसे पूछा गया था what is the latest estimation of ICRA about India GDP growth in FY twenty two. वित्त वर्ष बाईस में भारत की जीडीपी वृद्धि के बारे में आईसीआरए का नवीनतम अनुमान क्या है? तो इसका राइट आंसर है 8.5%। तो ये थे आज के important current affairs. I hope आपको यूज़फुल लगे होंगे। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसलिए मेक श्योर बेल आइकन जरूर दबाइएगा और रिवीजन के लिए पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you guys.